हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम पढ़ेंगे class 10th Bihar board का जो हिंद इंग्लिश में पढ़ने वाला है। तो हम लोग ना कल इंग्लिश का सेकेंड चैप्टर स्टोरी को अच्छे तरीके से समझ लिए थे और उसी स्टोरी से अब पढ़ेंगे इसका पूरा objective and subjective. Objective and subjective question आपको प्रोवाइड करने वाले, don't worry, आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो कम से कम आप ना OBJECTIVE को कंटेस्ट कर लो, SUBJECTIVE मैं दे दिया हूं तो अगर पढ़ ज़्यादा है तो आप पढ़ सकते हो, लेकिन कम से कम OBJECTIVE बहुत अच्छे अच्छा कर लो, आपका नंबर इंग्लिश में कोई नहीं रोकने वाला, बेहतर से बेहतर, ठीक है ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहली बार आ रहे चैनल पे तो बस सब्सक्राइब का बटन दबा लो, घंटा का बटन दबाओ, ऑल पर प्रेस करो और इन ऑल पर प्रेस करना ताकि मेरी वीडियो का इन्फॉर्मेशन जाएगा, ठीक है। सवाल सबसे पहले आपके सामने हाजिर है, वन बाय वन करके आंसर देना शुरू करेंगे आप लोग। देखिए क्या बोलता है, ध्यान से सवाल को समझेंगे। हालांकि मैंने आपको स्टोरी बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है, अगर आपने स्टोरी वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज जाके जरूर देख लेना, क्योंकि उसमें से आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आने वाला है। कल ही मैंने डाला था इससे पहले वाली वीडियो, ठीक है। क्या बोलता है, Jim asked mister miss Green to keep the old newspaper, news newspaper है, sorry, newspapers for the school going children who. अब देखो बोलता है जिम ना, जिम से पूछता है आ, मिस्टर ग्रीन, मिस्टर ग्रीन को जिम बोलता है क्या कि न्यूज़पेपर जो आप ना स्कूलिंग बैग के लिए डाल दीजिए और वो जो वो लोग आएगा और क्या करेगा, कलेक्ट कर लेगा। उसका बोलने तो ही मोटिव था ना। तो लेकिन जिम मिस, मिस ग्रीन बोलती है नहीं, पिछले सप्ताह तो आया, आया ही नहीं लेने के लिए न्यूज़पेपर, इससे अच्छा हम फेंक देंगे अच्छा रहेगा, है ना, हम स्कूल के लिए क्यों रखेंगे, वो बहुत देर में आता है, लेके भी नहीं जाता है। तो ये जिम बोलता है कि आप न्यूज़पेपर को फेंकिए मत, है ना, आप ना न्यूज़पेपर को कहाँ रखिए, स्कूल मतलब एक बैग में रख दीजिए, गार्बेज वाला में रख दीजिए, ताकि ना स्कूल के लिए जब आएगा ना, स्कूल बस वाला आएगा इस, तो वो ले चल जाएगा, है ना, उससे फिर नया पेपर बनेगा। तो बोलता कि नहीं है, इस से तो फेंक देना अच्छा, क्योंकि पिछले बार तुमने नहीं आया था। आगे बोलता है डी जिम, जिम जो है ना राइटर का नाम रहता है, राइटर का नाम इस कहानी में जिम है। जिम टोल्ड मिस्टर जॉनसन, क्या बोलता है, it would reduce, है ना, and save ecology if he did not use his car for travelling to short distance. बोलता है क्या, आ, मतलब बोलता है कि आप अगर ना थोड़ी सी दूरी यानी कि शॉर्ट डिस्टेंस को जाने के लिए अगर आप कार को यूज नहीं करोगे तो ये आपका पॉल्यूशन से बचाएगा और इकोलॉजी भी हमारा सेव रहेगा। रिड्यूस मतलब पॉल्यूशन को कम करेगा और क्या रहेगा, इकोलॉजी को सेव रखेगा। कौन बोलता है, जिम बोलता है, ओके, जॉनसन को। In Me and the Ecology Bit, यानी कि ये जो चैप्टर है इसमें the narrator talks about how he advises everybody what they should do to protect the ecology. मतलब बोलता है क्या, जो इस कहानी में नैरेटर जो है ना सभी को क्या एडवाइस देता है, हर कोई को एडवाइस देता है, क्या देता है, they should do they should to do protect ecology, मतलब उन सभी को क्या करना चाहिए, इकोलॉजी को, इकोलॉजी को प्रोटेक्ट करना चाहिए, स्तर, रक्षा प्रदान करना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। देख रहे हैं ना, डायरेक्ट खाली जगह दे दिया, इसलिए कहानी अगर पढ़ना बहुत जरूरी है। The narrator told Mister Williams no to burn leaves. Narrator जो है, जो लेखक है, वो मिस्टर विलियम्स को कहता है पत्तियों को मत जलाइए, as it is, it is bad for the air ecology. ये जो है वायु जो इकोलॉजी है ना, हवा वाला पारिस्थितिकी तंत्र, इकोलॉजी पारिस्थितिकी, अ, जो है वो उसके लिए क्या है, बुरा है, इकोलॉजी के लिए बुरा है। इकोलॉजी मतलब पारिस्थितिकी होता है, ठीक है ना। When the author of Me and the Ecology Bit went to Mister Williams, he was, जब जो ना ऑथर, ऑथर इस कहानी के जो ऑथर है जिम या तो जॉन लेक्साउ जो ऑथर है, वो जब मिस्टर विलियम्स के यहाँ जाता है तो क्या दिखता है कि वो जो बर्निंग लीव्स पत्तियों को जला रहा था। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इसलिए इसको नोट कर लेंगे ध्यान से। The author of Me and the Ecology Bit, यानी कि Me and the Ecology Bit का जो ऑथर है, when to use to meet people and create awareness about. क्या बोलता है कि Me and the Ecology Bit का जो ऑथर है ना, वो जाता था, लोगों से मिलता था और जो ना अवेयरनेस यानी कि जागरूकता फैलाने का काम करता था। किसके बारे में? अबाउट मतलब किसके बारे में? इंपॉर्टेंस ऑफ मनी के बारे में, इंपॉर्टेंस ऑफ हेल्थ के बारे में नहीं भाई, इंपॉर्टेंस ऑफ इकोलॉजी के बारे में, है ना। इकोलॉजी यानी कि इकोलॉजी जस्ट लाइक इन्वायरमेंट है, हमारे कैसे बोलता है हमें पर्यावरण को सुरक्षित रखना चाहिए, उसी तरीके से इकोलॉजी में सारा कुछ आ जाएगा, है ना, हवा जल पानी सब, मतलब पूरा इकोलॉजी हमारा। तो इकोलॉजी के बारे में जो है लोगों को अवेयरनेस कर रहा है कौन, राइटर करता है, ऑथर करता है। Me and the Ecology Bit is all about, यानी कि Me and the Ecology Bit जो कहानी है वो किस पर डिपेंड, ये सभी जो है किस पर, preserving environment and the ecology, है ना, या प्रिजर्विंग वाटर, नहीं वाटर के बारे में नहीं बोला गया, फॉरेस्ट के बारे में नहीं बोला गया, ये जो ना ऑल अबाउट जो है इन्वायरमेंट। अब इन्वायरमेंट में सब वाटर, फॉरेस्ट, ह्यूमन सब आ जाएगा। तो प्रिजर्विंग इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी, है ना, इसके बारे में इस कहानी में बताया गया है। Who use the electric mixer, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा बहुत बार, है ना, आपसे ज्यादा लेंदी वाला सवाल नहीं पूछेगा, यही छोटका छोटका सवाल आपसे पूछेगा कि इलेक्ट्रिक मिक्सर कौन यूज कर रहा था, जिम मतलब राइटर, या जॉनसन, या मिस ग्रीन, या जिम से मदर यानी कि राइटर की माँ। तो राइटर की माँ, ऑथर की माँ जो है इलेक्ट्रिक मिक्सर यूज करता है, कर रही थी। Who where does Jim go, Jim कहाँ कहाँ जाता है, तो जिम सबसे पहले जो है मिस्टर विलियम्स के घर जाता है, फिर मिस ग्रीन के घर जाता है, फिर जो है मिस्टर जॉनसन के घर जाता है, यानी कि सभी के घर जाता है ना, option number D. To who you, to whom house did the author go, same सवाल है, बोला हुम हाउस मतलब किसके घर ऑथर गया, ग्रीन के घर गया, बिल्कुल गया, विलियम के घर गया, जॉनसन के घर गया, सभी के घर गया, है ना, सभी के घर गया। To whom house did the author go, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Where was Mister Green piling newspaper, बोलता कि मिस्टर ग्रीन जो है न्यूज़पेपर कहाँ डाल रहा था, मिस्टर मिस्टर जो है ना, मिस्टर क्या है, मिस्टर ग्रीन जो न्यूज़पेपर कहाँ डाल रहा था? तो देखो न्यूज़पेपर गार्डन में डाल रहा था? नहीं। हार गार्बेज में डाल रहा था या कंट्री यार्ड में या लॉन में? तो कहाँ डाल रहा था? गार्बेज बैग में डाल रहा था। कहाँ डाल रहा था? मिस्टर ग्रीन जो है ना, मिस ग्रीन बोलो यार या मिस्टर ग्रीन जो बोला जो बोलो, ठीक है ना। तो मिस्टर ग्रीन जो है, जो न्यूज़पेपर है कहाँ डाल रही थी? गार्बेज में डाल रही थी। यानी कि गार्बेज का मतलब होता है कूड़ेदान टाइप का होता है, ठीक है ना। तो मिस्टर, मिस्टर मिस्टर जिम क्या बोलता है? जिम बोलता है यार आप इसमें क्यों डाल रहे हो ना, इससे अच्छा कि आप इसको रख दो और स्कूल वाला आएगा तो ले चल जाएगा, ठीक है ना। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ओके चलिए आगे देखते हैं। Who when Jim's call Miss Green, जब जो है ना जिम जो है मिस ग्रीन को मिसेज ग्रीन जब बोलता है तो क्या होता है, तो वह क्या करती है? Does not pay him change. तो ना उसको खुदरा पैसा यानी कि चिल्लड़ क्या होता है, चेंज का बोलो चेंज, खुदरा, खुदरा पैसा है ना, सिक्का वगैरह जो होता है खुदरा, तो खुदरा पैसा नहीं उसको जो है चेंज नहीं देती है। कब? जब मिस जिम जो है ना, मिस, मिस्टर जिम जो है ग्रीन को मिसेज बोलते हैं। मिसेज का मतलब शादीशुदा होता है प्यारे, अब मिस मतलब अनमैरिड होता है, मिसेज मतलब मैरिड और मिस मतलब अनमैरिड। देखते हैं स्कूल वाले कोई अगर मिस मिल जाए, टीचर मिल जाए, अगर, अगर वो अनमैरिड है और तुम उसको मिसेज बोल दो ना तो गुस्सा से लाल हो जाएगा, आँख, आँख कान लाल हो जाएगा उसका, ठीक है ना। हाँ अगर कोई शादीशुदा है और उसको तुम मिस बोल दो तो भाई फूले नहीं समाएगी वो, है ना। तो <laughs> ऑप्शन चल जाएगा। What did Jim see him mother he mother using, उसका माँ क्या यूज कर रहा था? तो उसकी माँ जो है इलेक्ट्रिक मिक्सर यूज कर रही थी ना, इलेक्ट्रिक मिक्सर यूज कर रही थी, ठीक है। ओके तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रिक मिक्सचर। क्लियर है? तो ये हमारा जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके आगे सवाल पढ़ते हैं। When where was Mister Johnson going, Mister Johnson कहाँ जा रहा था? हॉस्पिटल नहीं भाई, ऑफिस नहीं भाई, मार्केट नहीं, पोस्ट ऑफिस जा रहा था। अब मात्र थोड़ी दूर था और वो भी कार से जाने की कोशिश कर रहा था। तो तुरंत जैसे कार से जाने की कोशिश कर रहा था, दौड़ दौड़ के तुरंत वहां पे जो राइटर पहुंच गया, ऑथर जिम, और उसकी अपने बतौल, बतौलाबाजी में लगा लिया, मतलब इकोलॉजी ये है वो है, बहुत कहानी बना दिया, टाइम वेस्ट कर दिया बेचारा, फिर गया भी नहीं। दो ब्लॉक बगल में था, दो ही ब्लॉक के पास जाना था। तो समझा रहा था यार तुम इतना नज़दीक में क्यों जा रहे हो, तुम तो पैदल जा सकते हो ना, इकोलॉजी भी हमारा सही रहेगा, तुम्हारा पेट्रोल भी बचेगा। What did Jim advise Mister Johnson, देखो वही एडवाइस, क्या एडवाइस देता है? Walk to post, walk to the post office, drive करके जाना, या टेक बस ले लो, या do not post, बोलता ना पैदल चल जाओ, है ना, पैदल, वॉक मतलब चलना, walk to the post office, post office जो है पैदल चले जाइए, है ना, यही बोलता है। What did Jim see Mister Williams doing, Jim क्या देखता है कि मिस्टर विलियम क्या कर रहा था? तो वो जो यूजिंग, हाँ क्या बोलता, बर्निंग लीव्स, पत्तियों को जला रहा था, बर्न मतलब जलाना, burning leaves.
Who says go pick up that gum wrapper, ये कौन बोलती है? मिस ग्रीन। मिस ग्रीन बोलती है, अच्छा सॉरी मिस होना चाहिए, मिस ग्रीन बोलती है जाओ और उस गम रैपर जो तुमने फेंका उसको उठाओ, है ना। क्योंकि मिस जिम जो है ना चॉकलेट खाता है ना, चॉकलेट का जो प्लास्टिक जो आता है, प्लास्टिक चॉकलेट मुंह में खा लिया, प्लास्टिक फेंक दिया, वही प्लास्टिक को बोलता है गम रैपर। तो वही बोलता है जाओ उठाओ, लॉन में जो फेंका हो ना गम रैपर उसको उठाओ, तुम्हें कोई तमीज नहीं है क्या, ऐसे बोलता है। Who does not have change to pay attention of to the author, यानी कि ऑथर का ध्यान को, जो भी ऑथर का है उसको जब भी भटकता था ना तो उसको ना चेंज नहीं देता था, चेंज नहीं बोलता, बोलता था मेरे पास चेंज नहीं। किस कौन ऐसा करता था, है ना। हु डज नॉट हैव, किसके पास नहीं रहता था? मिस्टर ग्रीन, मिसेज ग्रीन के पास, मैं भी मिसेज बोल रहा हूँ, मिसेज ग्रीन के पास ऐसा प्रॉब्लम आ जाता था जब ना उसको मिसेज बोलता था तब, है ना, पे अटेंशन ऑफ द ऑथर, ठीक है। आगे मतलब अपने ऑथर को अपने तरफ अटेंशन करने के लिए ना वो बोलता था कि यार मिस हमको बोला करो। Who preaches his neighbours about ecology, बोलता कि प्रीच मतलब उपदेश होता है, उपदेश, उपदेश देना। अपने पड़ोसियों को इकोलॉजी के बारे में कौन उपदेश देता है? जॉनसन तो खुद बतौलाबाजी करता है खूब, मिस्टर विलियम भी तो वही काम करता है, जिम ही तो है जो सबको बताता है। Miss Green is putting her garbage out for the weekly pickup. Miss Green जो है ना हर गा, अपने गार्बेज में जो है ना क्या करता है, पुटिंग करता है, मतलब कूड़ा करकट रखता है उसमें। हर वीकली पिकअप, हर मंडे को जो है ना पिकअप करने वाला जो आता है ना लेने वाला उसको, तो देखो यहाँ पे मंडे छुपा हुआ था किताब में ना, यहाँ पे मंडे लिखा हुआ है, तो देखो फिल इन द ब्लैंक दे दिया ना, इसलिए इंग्लिश में अक्सर फिल इन द ब्लैंक्स बहुत देगा। तुम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा लो, फिल इन द ब्लैंक्स बहुत रहेगा। Who saw, who show awareness to the ecology, किसने अवेयरनेस कौन पहुंचाता है? भाई साहब mister Greens. Ecology relates, relates to, ecology किससे संबंध रखता है? इन्वायरमेंट से, है ना। What did the author advise mister Williams to do, mister Williams को क्या करने के लिए ऑथर एडवाइस करता है? तो बोलता है क्या, piling leaves for the compost, compost बनाने के लिए बोलता है। ऑथर बोलता है कि मिस्टर विलियम्स को आप इसको जला क्यों रहे हैं, इस पत्तियों को पाइल कीजिए, पाइल मतलब गड़ना, दफनाना बोलते हैं, है ना, पाइल कर दीजिए, गढ़ दीजिए, और उससे क्या हो जाएगा, कंपोस्ट बन जाएगा, कंपोस्ट के लिए उसको गढ़ दीजिए। How many blocks are away from the post office, कितना दूर था भाई? तो दो ब्लॉक्स था, मतलब दो ब्लॉक्स, है ना, ऑप्शन नंबर ब्लॉक्स बोलते हैं ना घर को बोलते हैं, जैसे एक घर, एक ब्लॉक में यहाँ पे एक घर बनाओ, ढेर सारा, यहाँ पे एक ब्लॉक है और ब्लॉक के अंदर बहुत सारा घर बना हुआ है, फिर दूसरा ब्लॉक है उसमें बहुत सारा घर बना हुआ है, तो दो blocks. They the harmful poisonous gases effect, यानी कि जो नुकसानदायक, यानी कि जो जहरीली गैस होती है ना, वो किसको नुकसान पहुंचाती है? इकोलॉजी को, है ना। जिम्स मदर यूज्ड अप, जिम्स की माँ जो है ना यूज करती है, क्या यूज करती है? Electricity by watching television all the, अच्छा सॉरी, जिम्स मदर बोलती है क्या, जिम्स मदर यूज्ड अप, हाँ ठीक है, electricity by watching television all the time, okay, option number A.
ओके, ठीक है ना, option number B. Which, uh, word is known as filth? Filth का मतलब क्या होता है? तो फिल्थ मतलब वही होता है गार्बेज, गंदगी, कूड़ा कचरा, गार्बेज, है ना। What did the author do for environment? Environment के लिए ऑथर क्या किया? अवेयरिंग पीपल को अवेयर किया, जागरूक फैलाया, डूइंग प्लांटेशन या पेड़ लगाया, या अवॉइडिंग पॉल्यूशन, पॉल्यूशन को, अ, नजरअंदाज किया, या पत्तियों को जलाया। तो ये जो है लोगों का क्या अवेयर किया, अवेयर, जागरूकता फैलाया। यहाँ पे हमारा हो गया OBJECTIVE का सेक्शन खत्म, ठीक है ना। अब मैं यहाँ पे देखो SUBJECTIVE वाला ट्रू फॉल्स वाला है। People easily get convinced by Jim, Jim के द्वारा बहुत आराम से समझ जा रहा था लोग, नहीं भाई बहुत मुश्किल समझ रहा था। He used paper route to convince the people, बिल्कुल मतलब पीपल को समझाने के लिए पेपर रूट यूज करते थे वो। He gives suggestion on ecology free, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यूज करता था ना, लोगों को सजेशन फ्री ऑफ कॉस्ट देता था। ट्रू है। Mister Williams was at his house, mister William कहाँ था? घर में था। हाँ जी सही बात है, है ना। Who people listen to Jim gladly for he was on ecology friendly from people. People जो है उसको एकदम ध्यान से सुनता था, इस, इन सभी बातों को नहीं सुनता था, नजरअंदाज करता था। अब यहाँ पे देखो what is compost pit, this is a pit where compost manure, manure is made. इसको आपको पढ़ना है तो मैं एक एक करके पढ़ूंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इसको आपको ध्यान से पढ़ना है। और अगर आपको इसका पीडीएफ लेना है तो आपको स्क्रीन के नीचे एक नंबर जा रहा होगा ना, उस नंबर को ध्यान से देखिएगा, ओके। और नंबर को देखने के बाद आपको चाहिए पीडीएफ तो व्हाट्सअप कीजिएगा उस नंबर पे, आप मैसेज कीजिएगा और आपको ढाई सौ रुपये लगेगा सिर्फ, आपको मिल जाएगा। अगर नहीं चाहते हैं पीडीएफ, पैसा देना नहीं चाहते हो तो उसका भी दूसरा उपाय है मेरे पास, ठीक है ना। नीचे कमेंट बॉक्स में एक वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पे मैं स्क्रीन कर स्क्रॉल कर रहा हूँ, तुम लोग लिख सकते हो। ऐसे तुम जाओ वहाँ पे नीचे दिया हुआ लिंक, उस लिंक पे जाओ। लिंक पे जाने के बाद वहाँ पे इंग्लिश वाला सेक्शन में चल जाना, चैप्टर का नाम लिखा रहेगा, सारा सब्जेक्ट का नाम लिखा रहेगा, इंग्लिश में जाना। इंग्लिश में जाने के बाद चैप्टर का नाम में जाना, चैप्टर का नाम में जाने के बाद सारा कुछ SUBJECTVE में क्लिक करने के बाद सारा कुछ आपको अवेलेबल मिल जाएगा, OBJECTIVE एज ए क्यूज मिलेगा, ठीक है ना। तो ये सब तुम्हारे लिए बहुत ही बेनिफिट है, ओके। तो इसको देख लो ध्यान से। एंड, uh, इसके और वही ढाई सौ में आपको सब कुछ मिलेगा, Hindi, English, science, social math सब कुछ मिलेगा, उर्दू भी, जिसका उर्दू है उर्दू, जिसका संस्कृत है संस्कृत, ओके। वीडियो अच्छी लगे नीचे कमेंट करना और लाइक तो जरूर करना और सब्सक्राइब तो भाई साहब मत पूछो, एकदम पेट्रोल की तरह सब्सक्राइब करना, ओके। और दोस्तों को शेयर करना, okay okay okay, best of luck dear, अपना ख्याल रखना, बाय।